Hey everyone, so my name is Nishit and you are watching Code Health Flutter Development Series तो यार आज हम अपनी उस अपको कम्प्लीट करने वाले हैं जो एप हमने लास्ट वीडियो में बनाना सुरू करी थी आज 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 उसको जल्दी तो खतम करते हैं तो अगर आपको याद आ रहा होगा तो लास्ट वीडियो में आपको कुछ असाइन्मेंट दिया गया था कि आपको इस वेबसाइट को एक बार गोत्रू होके आना है हो सकता याद आ रहा होगा चलिए आगे वरते हैं नहीं होगे और इसे मुझे तो उम्मीद है तो जब इस पेच पे हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़े जानने को मिलती हैं तो उससे पहले देख लेते हैं कि हमने जो कल एप बनाई थी हमें बनानी क्या थी ये बनानी थी हमको और बनी क्या थी ये बनी रही हमारी अब इसमें और इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है उसको खतम करने के लिए आज पर इसी पर काम करने वाले तो चलो आज आते हैं वापस से उसी पेज़ पर जब हम पेज़ पर नीचे की तरफ जाते हैं तो एक चीज पहले हमें देखनी है यह जो material app है इसके अंदर एक material widget हो यह scaffold क्या करता है हम home में scaffold को define करते हैं scaffold में पहले सही बनी बनाई बहुत सारी चीज़ें हमें मिल जाती है जैसे कि app bar body or drawer इस तरह के चीज़ें हम इसमें लगा सकते हैं तो जैसे कि इसमें आप बार डिक्लियर किया हुआ है जो आप बार हम उपर देखते हैं header बना हुआ होत इसको भी डिक्लियर करेंगे आप पिछली वीडियो में हमने नहीं किया था इसमें हम उस चीज़ को लगाएंगे और उसके बाद कुछ चीज़ें हमें और चाहिए क्या चाहिए देखिए यह साइड में इसको जूम करके दिखाता हूं यह साइड में जो element दिए हुए हैं card list टाइल इनका हमें काम है लेकिन stack से सुरू करते हैं तो stack तो आप जानते हूं एक के उपर एक element को place कर देने का तरीका होता है stack हम नहीं यूज करेंगे इसको लेकिन यह जो प्रापर्टी सर्कल अवेटर इसे हम यूज करेंगे इसे क्यों यूज करेंगे image के ऊपर goal circle दिख इसको बस इतना ही था stack के अंदर अब आ जातें card पे उसी के just नीचे card दिया हुआ है तो एक card क्या चीज होती card होता है एक container कह सकते हो आप लेकिन यह पहले से ही बना हुआ container होता है हमारी body के उपर जब हम card को रखते हैं तो side में थोड़ी सी shadow आती है और यह थोड़ा elevated सा feel हो तो देखो जब भी हम card को use करते ना तो mostly list tile का ही use किया जाता है यह दिया भी हुआ है यह किसी भी widget के साथ use किया जा सकता card but it is often used for list tile widget list tile के साथ card को ज्यादा use करते हैं क्यों करते हैं वो अभी हम खुद देखेंगे अब यह एक properties की यह देखने वाली है a card shrinks its size to 0 by 0 pixel यह 0 by 0 pixel का हो जाता है मतलब इसका कोई भी size नहीं होता है जब तक इसके अंदर कोई widget नहीं होता है तो नीचे आ जाते हैं अभी लिस्ट टाइल को use किया है कार्ड का चिल्डरन नागी देखो आप इस एक्जामपल में इस लिस्ट टाइल का क्या काम है सबसे अच्छा चीज यह है कि जैसे आपको पता होगा जब कोई करव होता है तो जो उसकी growing एड जोती उसको बोलते है लीडिंग और जो उसकी decaying edge होती उसको बोलते है trailing edge लीडिंग और trailing तो इन दोनों चीजों का इस पर बहुत बड़ा effect है यह यह स्टार्टिंग में जो आइकन लगा हुआ है यह leading element है इस list टाइल का और यह जो बीच का पार्ट है यह title होता है इस list टाइल का और जो बाद म हम कुछ लगा सकते हैं इसमें लगा नहीं हुआ है वह होता है trailing icon यह trailing element बोल सकते हो आप icon दो text दो कुछ भी widget दो उसके अंदर यह trailing part है यह leading part है और यह title part है अब हम इन तीन चीजों को use करने जा रहे हैं अपनी app में चलो आ जाते हैं वहाँ पर तो यह app हमने बना करके श एक circleinator यह देखिया सबसे उपर हमें एक image लगानी है इसमें लगाते हैं एक circle avatar अगया यह लगा दिया अब हम इसे complete निकर रहे हैं और हमें क्या लगाना पड़ेगा और हमें लगाना पड़ेगा एक text, text widget, other than this हमें लगाना पड़ेगा एक और text widget इसे भी लगा देते हैं और और उसके बाद हमें दो कार्ड लगाने हैं तो कार्ड को हम लगा देते हैं एक कार्ड लगा दिया ये और कॉमा लगा के दूसरा कार्ड लगा दिया ये एक लाइन में मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको चीजे क्लियर हो जाएं अब आप देख सकते हो कितने चीजे हमारे पास सर्कल अबेटर टेक्स है ऑपें अब पर चीजज और बहुंअ है ये कांटेन लगा हूँए हमारे मोरी हम अब यह तक दो यह ठीक था लेगिन हमें बैंग्राउड पाळने के लिए में चोपकी उपड़ेगे क्योंकि वो ही होता है जो यह सब चीजों को प्रोवाइड करता है तो हम क्या करेंगे इस कंटेनर को रैप कर देंगे एक विजट के अंदर पिछली बार की तरीके हम दबाएंगे कि मैं रहें के चाइल्ड इसका नाम कि मुझ की विजट में ऐसके चाहिले नायूल कर्वापरटांस थियुर्ञ़ज हो Sun nữa कि छीज vert हमें कि country नहीं बना सकते हैं तो हम इसका नाम देते हैं body क्योंकि body के अंदर जो की perform होना वह इसी में होना है कि एक बार फिर से format कर देते हैं ठीक है इस्का फोल का काम होगे हम इसमें background color वाइड़े देते हैं ताकि लगने लगे कि कुछ किया हुआ है तो लिखेंगे background color देने का तरीका होता है आप जैसे start करोगे color लिखना c o l o r बहुत सारे options आजाएंगे तरह तरह के color लगते है और भी वैल्यू से लगता है number से लगता है hex code से लगता है देंगे हम करेंगे बिल्गोल simple तरह से colors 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 dot जो भी color हमें देना है तो हम इसमें color देते हैं blue accent दे रहते हैं ये color हमने इसके background के लिए declare कर दिया इसको एक बार अब हम एप को run करके देख लेते हैं कि कहां तक हमारा process पहुंचा है तो यह app हमारी यहां पे आ गई है run के अभी आप देखो कि इसमें बहुत सारी चीजों की कमी है लेकिन फिर भी देखने को मिल रहा है कि यह एक circle elevator लगा है नीचे दो text लगे है data और data नाम से उसके नीचे हमने दो card लगा है जैसा कि हमने property पढ़ी थी कि वह जीरो बाई जीरो पिक्सल हो जाता है अगर उसके अंदर कुछ भी नहीं होता है तो वही हुआ है यहां पे कोई भी card शो नहीं हो रहा है अब card की property क्या होती है card में क्या क्या लगा सकते हैं तो वह card के उपर over करेंगे तो उपर हमको देखने को मिल जाएगा इसमें हम color दे सकते हैं shadow color दे सकते हैं elevation shape border सब कुछ हम दे सकते हैं लेकिन जो मेहन चीज है वह है child तो पहले declare करते हैं इसके child अब card का child हम बनाएगे list tile और list tile के अंदर जैसा कि हमने discuss किया तीन property होती है leading, trailing और title अब list tile के उपर आप over करके confirm कर सकते हो कि इसके अंदर कौन-कौन से widget होते हैं देखे दिया while, leading widget, title widget, trailing widget एक subtitle भी होता है उसका use नहीं है वो title के निचे जो थोड़े-चोटे font में लिखा होता है वो subtitle होता है अब list के अंदर हम लगाते है leading element को सबसे पहले तो leading में हमें क्या लगाना है icon लगाना है icon property डाल दी इसके अंदर हम icon कौन से देंगे icons.phone इस तरह से icon को declare करते है icons.phone लिखेंगे icon वो अपने यहाप आ जाएगा तो icons.phone अमने जैसे लिखा यह देखे साइड में आपर एक phone बन करके आ गया है अब देखो यह वो app है जो मैंने पहले से बना कर रखी है यह आपको github profile में भी मिल जाएगी मैं अभी एक चीज समझा दे रहा हूं इसको आप समझना बहुत ध्यान से और खुद से करने का try करना और उसके बाद अगर नहीं समझ में आता है तो आप वहाँ पर आजाना है मार्जीन भी तरह तरह की होते हैं यह आपको फ्लटर की website में देखने को मिल जाए अब देखो यह जो मार्जीन में यूज करके रखा है यह आप जब इसको डालोगे ना तो यह सब खेलने वाली चीज़ है आप देखना कहां पर हमको कितना लगाना हूँ हिसाब से आप एक leading element है उसके अंदर icons.phone और color लगाया हूँ है colors.lightblue accent यह आपको पता कैसे लगाते हैं इसको minimize कर दो एक property लगी एक प्रोपर्टी लगी टाइटल टाइटल के अंदर हमने टेक्स्ट दे रखा है जैसे leading के अंदर icon दिया तर टेक्स्ट दिया टेक्स्ट यह दे दिया है अब नंबर तो बताया नहीं जा सकता तो उसके लिए मैंने यह डाल दिया आप इसमें अपना नंबर डाल दो और मैं तो बोलूगा इस एप को आप फोन में भी इंस्टॉल कर लेना बनाने के बाद क्योंकि यह एक अच्छी चीज है इंट्रो एप है आपको किसी को भी mobile नंबर इमेल आइडी अगर आपको दिखानी है आप इस एप को दिखा देना सीधे और सबसे बड़ी बात आपकी बनी हुई है तो खुसी अलग होती है और यह हो गया दूसरा element टाइटल लेडिंग टाइटल और ट्रेलिंग हमने लगाया नहीं क्योंकि हमें इसकी जरूरत नहीं सेम इसी तरह से हमने दूसरा कार्ड बना रखा है उसमें भी सेम प्रोपर्टी यूज करी है बस देखिए इसका जो आइकन है आइकन डॉट इमेल डाला हुआ है और इसमें जो टाइटल डैला है वो डाल दिया इट्स कोडहल्प की ऑफीचियल इमेल आइडी है तो इस तर हम खुद से करने से आती है मैं बहुत आपको इंकरेज करूँगा इसलिए कि आप इसको जरूर करो कितनी अप दोगे उतना यादा आपको समझ में तो आपको इस टाइल प्रोपर्टी के साथ खुद से बहुत प्रैक्टिस करने चाहिए क्योंकि तरह सब के अलग-अलग क् जैसे कि यह पेसिफ हो, font family कहां से आई, इसको हम कहां से लाएं, और यह तो आपको पता ही, letter spacing, font weight, font size, color, यह आपको सारी properties के अंदर यह देखने को मिल जाएंगे, इसी तरीके से use कर सकते हो आप भी, जैसे मैंने कर रखी है, इसी तरह से दूसरा भी हमने text डाल रखा है, जो नाम के नीचे आता है, flutter developer लिक रखा है, इसमें कोई font family नहीं लगाए, क्योंकि हमको इसको unique नहीं बनाना था, अब आगे की बात करें, तो circle elevator आता है, circle elevator में यह जो background image दे रखी, asset image type की दे रखी है, जब आप widget वाले page में जाओगे, तो वहाँ पे देखोगे, बहुत तरह स images declare की जा सकती है, asset image, image dot asset, image image का URL, web image, आप तरह तरह से use कर सकते हो, कोई boundary नहीं कि आप कौन सा करो, depends यह करता है, आपको कौन सा use करने में आसान लगता है, तो यहाँ पे asset image को use कर रखा है, मैंने, और यह link दे रखा है, link images के अंदर, नाम वाल, images के अंदर, उस file का नाम है, ज जो हमारा section है, जहां पर हमारी file खुलती है, जो folder हमने खूल रखे है, उसके अंदर हमने दो folder अलग से बना रखे है, एक तो यह fonts का, एक यह images का, font के अंदर देगी क्या, pacifico regular dot ttf, यह कहां से आता है, पहले तो आपको बता ले, folder कैसे बनता है, तो folder बनाने के लिए हमें folder को select करना होता है, और कोई भी folder selected ना हो, इस चीज का ध्यान रखना है, तो outside में click कर देंगे, अब कोई भी folder हमारा selected नहीं है, अब हम यहाँ पर click करेंगे, new folder पे, अब folder का नाम हम डाल देंगे, माल लिजे हमने दाम दे रही है new, तो यह new folder बन गया देगे, यह same level पे बना है जिस पे और folders है, फिलाल मुझे इसको नहीं रखना है, तो मैं इसको हटा देता हूँ, इसी तरह से font और images दो folder बना के रखें, यह structure maintain करना जरूर है, images के अंदर मैंने अपनी image दे रखी है, और fonts के अंदर मैंने अपना font दे रखा, जो मैंने use किया है, अब font कहां से लाते हैं तो font को लाने के लिए हम लिखते हैं, fonts.google.com, यह Google fonts कोल जाता है, जो use करने के लिए बिल्गुल free होते हैं, और इनको use करने का फाइदा भी होता है, फाइदा यह होता है, कि यह अलग-अलग system जो होते हैं Android, iOS, सब में सारे fonts सपोर्ट नहीं होते हैं, लेकिन जो Google fonts होते हैं, वो font है, Pacifico, आप सर्च कर सकते हैं, उसको Pacifico, जब सर्च करेंगे, तो यह आपता है, यह देखे नीचे, इस font पर click करेंगे, इस तरह का यह दिखाने लगेगा, इस तरह का इसके letters है, सारी यह दिखेंगी, लेकिन हमें कोई मतलब नहीं है, दो चीजों पर ध्यान देना है, एक तो यह नीचे जो license है, लिखा हुआ, you can use them freely in your products and projects, बस फिर कही है, हो गया दाम अपना, अब यहाँ पर आजाते हैं, download family, हम इसे कर लेते हैं, download, इस पर click करेंगे, एक zip file डाउनलोड होगी, zip file को extract करेंगे, वो सब आपको पता है कैसे extract करेंगे, extract करके लाएंगे कहाँ तो यहाँ पर हम लाएंगे, जो हमने folder बना रखता है, इस पर right click करेंगे, reveal in file explorer करेंगे, तो यह reveal हो जाएगा कि यहाँ पर हमारा यह folder बना हुआ है, उसको open करेंगे, यहाँ पर हम extract कर देंगे, उस folder को, extract करेंगे, तो एक यह file आईगी, एक license की file आईगी, license की मैंने delete कर दी पड़ी भी रहेगी, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमारे font का काम हो गया, अब बात करनी है, हमें image की, image कैसे आईगी यहाँ पर, कोई बात नहीं, बिल्कुल simple सी बात है, reveal in file explorer करेंगे, images folder को लेंगे, जो हमने अभी बनाए था, उसके अंदर हम image को लागे, अपने drop कर करेंगे, बट, अभी भी हमारे project उसको access नहीं कर पाएगा, यह है main बात, तो भाया, access कैसे करेंगा, यहाँ पर आप देखोगे, project के लेवल में नीचे एक file है, pubspec.yml, pubspec.yml ही वो चीज है, जो हर चीज को call करता है, सारे assets को use करता है, तो pubspec.yml में हमें क्या करना पड़ करेंगे, तो यह देखिए asset, यह पहले तो कुछ इस तरीके से दिया हुआ होगा, यह has होगा, मतलब commented होगा, हमें इसे uncomment करना पड़ेगा, अब images के आगे हम अपना नाम भी लिख सकते हैं, जो मेरी file है, nishid.capital.jpg, format का एक दम ध्याम रखना पड़ेगा, हम ऐसे भी दे सक आदर का नाम दे दिया, अब नीचे आते हैं, तो फिर से font यह भी commented रहा होगा किसी समय पे, तो हमने इसको uncomment किया, family को pacifico दे दिया, family का नाम, fonts, assets, fonts slash pacifico, font slash pacifico क्यों, यह देखिए, यहाँ पर हमने folder जो बना था, fonts, उस folder fonts के अंदर pacifico regular.ttf है, अगर हम इसको अटा भी देते, तब भी कोई फर्क नहीं पड़े, क्योंकि उस folder के अंदर इतनी file है, वो सारी इसको excels मिल जाएगी, फिर भी हमने दे दिया, क्योंकि हमें individually वही एक file यूज करने थी, पर image में नहीं दिया था, आपने मन के उपर है वाई, तो इसको ऐसे रहने दिया, अब दूसरी करते हैं, यह सब करने के बाद, हमें करना पड़ेगा, run, upgrade packages, upgrade packages यहां से हम click करेंगे, तो यह package upgrade हो जाएगे, अब इन सब चीजों में इस चीज का बड़ा ध्यान देना पड़ेगा, जो हम image और यह सब चीजे लगा रहे हैं, इसमें जो space होते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी bracket होता नहीं, कोई block होता नहीं, कोडिंग का, तो इसलिए space बहुत matter करता है, जो flow में चल रहे हैं, उसका अंदर का part उससे थोड़ा सा अंदर होगा, इस तरह से, और अगर एक भी space आगे पीछे होता है, तो आपका project काम नहीं करेगा, तो इसलिए उसके साथ चेड़ चाल मत क करें, काम करें, तो सिर्फ इधर-इधर, ठीक है, यह चीज बहुत जरूरी बताना है, इसलिए बता दी, इसको कर देते हैं, हम सेव, सेव करते ही, यहाँ पर यह रन करने लगा, flutter pub get, हम इस project को एक बार फिर से अब रन करके देख लेते हैं, कि क्या है हमारा output, पर रन करते हैं, प्रोजेक्ट को, इसी के साथ हमारी यह वाली एप भी बनके रेडी है, हो सकता है, आपको लगा हुए बहुत तेते चला दिया, क्योंकि भाई, एक वीडियो में इतना सब कुछ कवर करना, बहुत मुश्किल हो जाता है, आप टेलिग्राम पर आओ, आप पूछो, जो इसी के लिए हमें इस पर महनच ज्यादा लग रही है, ज्यादा चीज़े सीखनी पड़ रही है, ज्यादा दिमाग भी लग रहा है, लेकिन अगर एक बार इतना कर लेंगे, तो आगे ही एप्स के लिए हमें हर बेसिक चीज आती होगी, यह आप आप आपने बना ली, तो इसके बाद आप जितनी भी आप्स बनाओगे, आपको कुछ नया नहीं लगेगा, बस आपको चीजों को बनाते जाना मज़ा बहुत आएगा उसमें, तो इसी के साथ खतम करते हैं आज के अपनी इस वाली वीडियो को, हम मिलतें सीज़े नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड़ बाए